अग्षाय शुरू कि आजा है आंगों उटे दिखाई ये वटावड भाईया session number two तो आज जो अम लोग करने वाले हैं वो है भाईया lecture number two तो जिनोंने lecture number one नहीं देखा है वो जाकर के पहले lecture number one देख ले आगर आज नहीं देख पाएं तो आज के बाद जाकर के देख ले छीक है lecture number two नों शुरुवात करते हैं सबसे पहले ammonium आयन से तो आज starting करते हैं ammonium आयन से NH4 plus one अब देखे NH4 plus one क्या है अगर आज पूचा जैसको define करें यह क्या चीज है तो क्या बताएंगे भी यह क्या चीज है इसको कैसे किस category में डालेंगे बढ़ियां बढ़ियां अच्छा चा कि आल चल बढ़ियां बढ़िया आओ इदर आओ शेर करो फटाफट सेशन को subscribe नहीं किया subscribe करिए like करिए शेर को फटाफट चैनल को फटाफट अच्छा बताएं नह4 plus कैसा है भी यह नह4 plus कैसा है पॉली डेगी पॉली अटामिक है कैसा है नहीं कियाटायन है तो आप इसको है जब करने जाएंगे तो आप यहाँ पर लिखेंगे पॉली Vouी एकंुमिक क्यमेंट आपको निकालने है कितने इलिक्टॉन कितने बना कैसे बना केसे बना है शब्साज़ाइब एक नाइटरोजन लेना शुरू करो कितने शार इनको दोब श्रीमेटा क्लिक दो 7 & 14 1H1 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 बताव NH4 त्यार हो गया अब आपको क्या इसके उपर के चार्ज डेवल Bou pakai अब सकी उपर अगर आपको इसके उपर एक चार्ज डेवलोब करना है तो किसा चर्ज डेवलॉब बदहा है आपको इसके उपर है तों क्या करेंगे इसके अंदर से एक electron को बाहर निकाल दें जितना positive content develop करना है उतने electron बाहर निकाल तो यहां से एक electron को बाहर निकाल दो अब बताओ एक electron को जैसे बाहर निकालोगे तो यह क्या बन जागा NH4 plus clear है एक दब बेसिक से चलिए एक electron पूरे content में से बाहर निकाल दिया मेरे को केवल electron proton neutron count करने है clear है बताओ यह कैसे कैसे निकालेंगे electron कैसे लिखोगे भी proton कैसे लिखोगे और neutron कैसे लिखोगे यह निकालने आपको मैं option दे रहा हूँ आपको यहां पर objective का अनन लीजे electron proton neutron neutron चार आप्शन आपके पास, फटावट, फटावट आईए, चैट में आंसर बताईए, हाँ भी, फटावट, फटावट सब लोग, 165 लोग मुझे भी थमसब दिखा चुके हैं, किते लोग लाइफ देख रहे हैं, नजरी नहीं आ रहा है, ठीक है, लाइफ चैट मेरे को 115 लो सेशन को खूद शेयर किया करी है, जितने ज़्यादा लोग आप जोड़ेंगी उतना ही, मेरे को पढ़ाना ही मजाएगा, मेरा जो रियल कंटेंट अगर आप चाहते हैं, निकले बार, तो आपको जोड़ना पड़ेगा भी, तो बताईए, यहाँ पर क्या चलना है, कितने कितने लोग कहते हैं, option A है, A वाले कितने, B वाले कितने, C वाले कितने, D वाले कितने, C वाले काफी लोग हैं, यह चर्चा शुरू करते हैं, सबस्वर्य बताईए, यहाँ पर इलेक्टरॉन बताओ कितने हैं, साथ, इसके पास बताओ कितने हैं, इसके पास 1, इसके पास 1 इसके पास 1, सबको उठाके जोड़ दो, सबको उठाके जोड़ दो, कितने होगे, 7, 4, 11, एक आपने बाहर निकाला, देखिए, एक electron आपने माइनस किया, तो बताओ, इसमें से एक माइनस कर दे, तो एक माइनस कर दो, बताओ, कितने electron बचे, 10 electron, अगले प्याओ भी है, प्रो 13-7, तो कितने होगे, 7, यहां बताओ, कितने होगे, 1-1, तो 1-1 मतलब 0, इसके पास भी 0, इसके पास भी 0, इसके पास भी 0, जोड़ दो भी है, सबको उड़ागे, सबको add कर दो, कितना होगे, मामला 7, यह answer है, 10 electron, 11 proton, 7 neutron, 10, 11, 7, कितलो, clear है, सबल, अब अगर net charge की बात कर थोड़ी से यहां पर, net charge की अगर चर्चाप करना शुरू करते हैं, तो बताए, net charge कैसे चेक करेंगे, net charge दिखने के लिए, आप क्या करेंगे, देखिए, इसके उपर आपको निकालना, net charge की value कितनी है, net charge निकालने का तरीका सुनी रहे हैं, बताए, 7 neutron की उपर कोई charge होगा दस electron का जो negative होगा, वो 10 proton के positive को निप्टा देगा, बोलो भी, 10 electron का negative, 10 proton के positive को निप्टा देगा, तो बताए कि एक proton का positive बच जाना चाहिए, net में, एक proton का positive बच जाना चाहिए, और वो एक proton का positive वही तो देखिए, यहां पे लिखा हुआ, यह जो plus one लिखा है, इसमें यह plus क क्या बता रहा है कि positive content net में बचेगा मतलब कौन बचेगा proton बचेगा one क्या बता रहा है या one क्या बता रहा है कि कितने proton बचेंगे तो एक proton बचेगा यह बात अब यहीं समझ सकते हैं अगर तुछ दिमाख लगाए तो हेलो अरे ठीक है क्या समझ भा रहा है ठीक है तो बताइए एक proton net में जब बच जाएगा तो net charge किसके बराबर होगा एक proton के बराबर का तो क्या लिखोगा एक proton के उबर कितना charge होता है प्लस 1.6 इंटू 10 तो दे पावर माइनस 19 कुलार्म कितल को बाते सारी समझ में आ गई इतने सावाल से पूछे जा सकते हैं electron proton neutron बताईए net charge बताईए clear है तोड़ी है फटापट बात एक दम clear तो उटा दिखा दें इससे स्पीड में काम करो भीया चले नोट कर लिया आगे बढ़ा जा अगले पॉइंट पर आईए ठीक है अगले पॉइंट पर आईए अब इसमें अगर आप थोड़ा दिमाख लगाएं कि इस सवाल को क्या और भी कुछ तरीके से किया जा सकता है तो आईए जे सुनते हैं जे क महिलाओं के लिए फटा-फट जो है पिंक कलर आ चुका है जे क्या कहता है अवे सुनिए कद्यां से लड़कियां भी तो बोर्ट देती है तो जे क्या कहता है यह समझें देखिए आपस कह रहे हैं यहां पर आपको देख के एंटिटी को समझ में आ रहा है है ना वो यह दि यहां पर नगेटिब कंटेंट पे भारी बढ़ा होगा तो बताएगर पॉस्तिफ कंटेंट नगेटिव फारी बढ़ा का तो मतलब पर प्रोटॉन की शंख्या अधिघ होनी चाहिए था जो जी कहता है कि आप वह ऑप्शन दूड़र है जिसमें प्रोटॉन की संख्या बराबर लिग दिया हो नहीं सकता है क्योंकि उसके पर चार्ज है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बराबर हो नहीं सकते हैं, बचे दो आप्शन 10-11-7 और 11-10 साथ, बता है यह आपको पॉजिटिव कंटेंट डेवलप करना है तो प्रोटॉन की संक्या क्या हो नहीं ची जादा, तो बताओं यहां पर प्रोटॉन कैसा जादा है, यह प्रोटॉन है, यहां पर देखो प्रोटॉन कम है, तो बताओं यह भी गलत है, कितल को बात समझ में आप तोड़ी है, मौँज है तो कीबोर्ड तोड़ी है नहीं तो अपना टेस्स चेंज करिए, आपका टेस्स हों गई ना, अपने आपको स्वेम को कैसे बतलेंगे, कि अपने अंदर से खुद को निकाल दूं क्या,